सूरा नंबर सोला का 115 आयत है ये कुरान में लिखा है क्या कह रहे हैं? इन्नामहर्ामहलायकुम अल्मायताता मितजीव, खून, प्रिगी का मांस जो कुछ भी अल्ला ताला को समर्पित नहीं किया जा सकता उसका सेवन वर्जित है प्यारे उसका सेवन वर्जित है, कुरान कह रही है एए एल एमान, जो पाकिज़ा चीज़ें हमने तुमको अता फर्माई हैं उनको खाओ, और अगर अल्ला ही के बंदे हो तो उसकी नेमतों का शुक्र भी अदा करो उसने तो तुम पर बस मरा हुआ जानवर और लुहू और सुर का गोश्ट और जिस चीज़ पर अल्ला के सिवा किसी और का नाम पकारा जाए हराम कर दिया है हाँ, जो मजबूर हो जाए बशर्ते के अल्ला की नाफर्मानी न करे और हद जरूरत से बाहर ना निकल जाए उस पर कुछ गुना नहीं बेशक अल्ला बक्षने वाला है रह्म करने वाला है